दोस्तों, एक होम लोन की मदद से आप एक घर खरीद सकते हैं, घर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। होम लोन देने वाले financial institutions, banks, housing finance companies, non banking finance companies, borrower में कुछ चीज़ों को you know पहले जांचते हैं, उसके बेसिस में फिर वो डिसाइड करते हैं होम लोन देना है या नहीं देना है। अब जो प्रोसीजर होता है ये काफ़ी ट्रांसपेरेंट रहता है, राइट? क्या डॉक्यूमेंट्स सबमिट करना है, बैंक की क्या क्या एक्सपेक्टेशन है जो हमको फुलफ़िल करनी है, और उसके बेसिस में एक होम लोन फिर डिसबर्स किया जाता है। अब ऐसे में जहाँ पर सारी चीज़ें हमें पता रहती है, राइट, प्रोसीजर, प्रोसेस सब कुछ मालूम रहने के बावजूद भी फ्रॉड कैसे होता है, कहाँ पे हम गलती करे बैठते हैं जिसकी वजह से फिर हमारा लाखों का नुकसान होता है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे केस स्टडीज़ शेयर करने वाला हूँ जहाँ पर लोगों ने you know मतलब फ्रॉड में फंसकर अपने लाखों तो गंवाए, बट उसके पीछे क्या उनकी माइंडसेट थी जिसके वजह से वो उस जाल में, उस you know fraudster के जाल में फंस गए। जो माइंडसेट आपको नहीं बिल्ड करनी है एक होम लोन लेने के वक्त, मतलब आपको सावधानी बरतनी है उस ये सारी चीज़ों का, जिससे फिर आप you know इस जाल से बच सकते हो। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है धीरज। शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों, हमारे भारत देश में सबसे ज़्यादा बिकने वाला लोन अगर कोई है तो वो है होम लोन। और हर एक व्यक्ति का यार ड्रीम तो होता ही है कि उसका एक खुद का घर हो, राइट? और कोई भी इतना पैसा तो जेब में लेके घूमता नहीं कि वो you know जैसे कि हम सब्ज़ी मार्केट से सब्ज़ी खरीद लेते हैं, ऐसे ही जाके घर खरीद ले, राइट, जेब से पैसे निकाल के बिल्डर को। ऐसा तो होता नहीं है नॉर्मली, तो मैंने तो देखा नहीं है ऐसा कुछ। सो, हर एक व्यक्ति को एक होम लोन पे डिपेंड होना पड़ता है। तो ऐसे में फ्रॉड कैसे होता है, आपको आज मैं बताने वाला हूँ कि जब आपका होम लोन रिजेक्ट हो जाता है, अब रिजेक्ट क्यों हो सकता है, कुछ कारण होते हैं। सिबिल स्कोर अगर सही नहीं होती है, इलीगल प्रॉपर्टी पे हम फाइनेंस करा रहे हैं, राइट, या रीपेमेंट कैपेसिटी वीक लग रही है, बुक्स में इतना इनकम नहीं दिख रहा है, तो बैंक के पास ये पूरी अथॉरिटी है कि वो आपका होम लोन एप्लीकेशन रिजेक्ट करे। अब उसी वक्त में आप मानोगे नहीं, आपको एक कॉल आ सकता है। किसका? द एंजल, जो आपके इस प्रॉब्लम का सल्यूशन आपको देगा। वो ऐसा बताएगा, मतलब वो ऐसा पोस्ट करेगा कि he is the solution provider. वो आपको कॉल करके बोलेगा कि आप घबराइए नहीं, भले ही आपका सिबिल स्कोर ख़राब क्यों ना हो, हम आपको होम लोन प्रोवाइड करेंगे।
भले ही आपका प्रॉपर्टी इलीगल क्यों ना हो, हम आपको Home Loan प्रोवाइड करेंगे। भले ही आपकी बुक्स में इनकम you know इतनी मजबूत नहीं दिख रही है, तो भी हम आपको Home Loan प्रोवाइड करेंगे। ये जाल है। और आजकल तो मैं देख रहा हूँ कि ये फ्रॉडस्टर्स रेट पे भी डिस्काउंट देने की बात करते हैं कि अगर एक एक्स वाई जेड बैंक है जिसने कहा है कि भैया हमारा ये Home Loan रेट है, उसने हर जगह यही चीज़ एडवर्टाइज़ की है, अब इससे अगर वो आपको कम का रेट प्रोवाइड कर रहा है तो वो जाल है। यस, तो ऐसे बहुत सारे पैतरे ये लोग यूज़ कर रहे हैं जिससे उनका लक्ष्य क्या है कि एक बार जाल में फंस जाए बरोबर। Because देखिए, जब किसी को Home Loan चाहिए रहती है, अभी let's say अगर मुझे कॉल आता है, मुझे अभी Home Loan की ज़रूरत नहीं है, तो क्या मैं उसको एंटरटेन करूँगा उस कॉलर को? नहीं, मैं स्ट्रेट अवे रिजेक्ट करूँगा, भैया मुझे अभी Home Loan नहीं चाहिए। अब वो लोगों का ईजी टारगेट कौन होता है? जिसको Home Loan चाहिए और जिसने अभी रिजेक्शन फेस किया है, उसका डेटा शेयर हो जाता है। ये एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इवेंट है कि डेटा आजकल हर जगह you know इसी तरीके से बिक गया है, कोई भी डेटा का कोई अभी आजकल वैल्यू नहीं है। तो ये जो डेटा जिन लोगों का लोन रिजेक्ट हुआ है ना, वो डेटा शेयर होता है ऐसे सारे फ्रॉडस्टर्स के साथ और फिर ये अपना जाल बिछाते हैं। सो, इस बात का कृपया करके ध्यान दीजिएगा कि कोई भी हालत में एक बैंक सिबिल स्कोर, स्कोर अगर ख़राब है, इलीगल प्रॉपर्टी है, बुक्स में इनकम सही नहीं दिख रही है, मतलब रीपेमेंट कैपेसिटी वीक है, तो ये सब अगर कंडीशंस फुलफिल नहीं होता ना, कोई भी बैंक हो, हाउसिंग फाइनेंस कंपनी हो, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी हो, वो लोन प्रोवाइड कर ही नहीं सकता है। यस, उसको बिल्कुल अथॉरिटी नहीं है। और ये जो मैंने अभी इंटरेस्ट रेट की बात की कि अगर कम रेट में, because अभी देखिए जैसे जैसे, अ, रिपो रेट्स गिरते हैं, राइट, उसके बाद फिर Home Loan के रेट्स भी गिर जाते हैं और वो जो रेट सेट हो जाता है ना एक बार एक किसी बैंक का पैन इंडिया, तो उसको वही रेट प्रोवाइड करना है, उससे कम वो जा ही नहीं सकता है। तो अगर ये फ्रॉडस्टर्स आपको कहते हैं कि उस कम रेट में आपको लोन प्रोवाइड करेंगे, तो मतलब धोखा है उसमें। सो, पहला केस क्या है और कौन सा पैतरा ये लोग इस्तेमाल करते हैं? अ, पैतरा रहता है सैंक्शन लेटर का। अब देखिए, जब भी हम किसी भी बैंक में जाए, हम एक प्री अप्रूवल सैंक्शन लेटर ले सकते हैं बैंक से, इजंट it? अब ये वो same you know pre approved sanction letter एक प्रॉपर बैंक के लेटर हेड में आपको प्रिंट करवा कर देंगे और आपको ये गुड न्यूज़ देंगे कि आपका लोन सैंक्शन हो चुका है।
आपको अभी इतना कमीशन पे करना है, उसके बाद डिसबर्समेंट हो जाएगा आपके बैंक अकाउंट में। और उसके लिए जो भी प्रोसीजर लगती है ना, जो भी नॉर्मली बैंक्स करते हैं, बैंक्स के जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, Home Loan जो डिसबर्स करने का काम करते हैं, वो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन आपसे मांग कर लेके जाएंगे, जिससे आपको भी ये विश्वास होगा कि अब आपको Home Loan मिलेगा ही मिलेगा। उस केस में वो आपसे पहले एडवांस कमीशन लेंगे और that stands to be an hefty amount. Okay, it is like a good percentage of the overall loan amount. उतना वो पहले आपसे एट लेंगे, फिर आपको बोलेंगे कि आपका Home Loan रिजेक्ट हो गया है इस कारण से। तो चलो भाई यार, कमीशन जो आपको पे किया गया था उसको रिफ़ंड करो। फ़ोन उठाएंगे नहीं, आपको चेहरा भी नहीं दिखाएंगे अपना, गॉन। ये होता है पहला पैतरा उनका सैंक्शन लेटर का, जिससे वो बहुत सारे लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। केस नंबर टू, ये वो फ्रॉडस्टर्स है जो प्रॉपर प्रोफेशनल्स हैं, इन द सेंस उनका खुद का एक कॉल सेंटर का सेटअप रहता है। डे इन डे आउट वो काफ़ी सारे you know ऐसे लोगों को कॉल्स करते हैं जिनको लोन की ज़रूरत होती है, और बाकायदा कॉल करने के बाद ये आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं जो नॉर्मली बैंक्स मांगते हैं जब आप एक Home Loan के लिए अप्लाई करते हैं। तो सो वो डॉक्यूमेंट्स वो आपसे मांगेंगे और फिर उसके साथ ही साथ वो आपसे मांगते हैं पीडीसी चेक्स, साइन किए हुए चेक्स, आ, ये कहते हुए कि अगर इनकेस आपका ईएमआई बाउंस हुआ तो हमें you know इतने नंबर ऑफ़ चेक लीव्स जमा करके बैंक को देना रहता है। तो उस केस में देखिए, जब आप साइन करके चेक देते हैं ना, तो तभी उसी वक्त वो उस चेक को डिपॉजिट कर देता है और एक हेफ्टी अमाउंट बैंक अकाउंट से निकलवा लेते हैं। दूसरी चीज़, आ, मतलब इससे और क्या ख़राब हो सकता है कि वो जो डॉक्यूमेंट्स आपने सबमिट किया है ना, वो डॉक्यूमेंट्स के बेसिस में वो एक बैंक अकाउंट, एक फ़र्ज़ी बैंक अकाउंट ओपन कर लेते हैं और एक लोन के लिए अप्लाई करते हैं। <laughs> कैन यू इमेजिन? और वो लोन का पैसा जब आता है वो यूज़ कर लेते हैं एंड then बाकी का जो आगे का ईएमआई पेमेंट है वो फिर आपको, जिसके नाम पर वो बैंक अकाउंट ओपन किया गया है, जिसके नाम पर वो Home Loan लिया, या जो भी लोन लिया गया है, उनको फिर उसका ईएमआई पे करना पड़ता है। मतलब एक टोटल प्रॉपर प्रोफेशनल तरीके से ऐसे सारे लोग ऑपरेट करते हैं। अ, तो ये भी अगर इस तरीके से आपको कॉल आता है ये कहते हुए कि हम ऑथराइज्ड एजेंट्स हैं for X Y Z bank, या मैं एक्स वाई जेड बैंक से बात कर रहा हूँ या कर रही हूँ, प्लीज़ बी केयरफुल। ये लोग बहुत स्मार्ट रहता है, बहुत अच्छी तरीके से अच्छी लैंग्वेज ये लोग यूज़ करते हैं, चाहे you know English की हम बात करें उसमें भी उनकी अच्छी कमांड होती है। तो ये इस तरीके से पोस्ट करेंगे कि वो लोग प्रॉपरली बैंक से ही है या you know एक रजिस्टर्ड एजेंट है बैंक के, तो वो आपको उस तरीके से पोस्ट करेंगे। तो उस समय में आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर कोई भी आपको फॉल्स एश्योरेंस दिया जा रहा है, जो भी मैंने आपको अभी तक बताया था, तो आप स्ट्रेट अवे रिजेक्ट करो उनको और कॉल डिस्कनेक्ट कर दो। फ्रॉड करने का तीसरा तरीका, केस नंबर थ्री। <clears throat> इसमें जो केस नंबर टू का जो तरीका था वो थोड़ा सा पुराना तरीका जहाँ पे वो पीडीसी चेक मांगते हैं। केस नंबर थ्री में वो आपसे सारे डॉक्यूमेंट्स लेने के बाद आपको कहेंगे ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए। अब क्योंकि यूपीआई पेमेंट तो काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, हर एक व्यक्ति भीम ऐप, गूगल पे के ज़रिए पेमेंट करते हैं, तो वो आपसे कहेंगे you know certain amount, loan amount का फाइव टू टेन परसेंट तक का एक प्रोसेसिंग फ़ी या कमीशन के तौर पर आपको ट्रांसफ़र करना है। और फिर जैसे आप ट्रांसफ़र करते हैं वो आपको फिर कहेंगे एक दो दिन बाद कि आपका लोन रिजेक्ट हो गया है और आपका ये पैसा रिफ़ंड आएगा जो आपने पे किया है कमीशन, जो कभी रिफ़ंड आता नहीं है। <laughs> सो इस केस में देखिए, ये हमें ही समझना है कि कोई भी बैंक से या कोई भी ऑथराइज्ड जो डी एस ए है, डायरेक्ट सेलिंग एजेंट्स है बैंक के, वो इस तरीके से कभी भी ऑनलाइन पेमेंट के लिए रिक्वेस्ट करेंगे नहीं। पेमेंट जब भी कोई भी व्यक्ति बैंक के तरफ प्रोसेसिंग फ़ी के तौर पर करता है तो वो बैंक के नाम पर ही होता है। सो ये सारी चीज़ों का हमें you know ध्यान देना है और उसके बेसिस में ऐसे सारे जितने भी कॉल्स आते हैं उसको टोटली रिजेक्ट कर देना है। केस नंबर फोर, पैतरा नंबर फोर, जहाँ पर पैतरा नंबर तीन काम नहीं आता है ना, मतलब जब वो यूपीआई ऐप के ज़रिए आपसे पेमेंट मांगते हैं, राइट, प्रोसेसिंग फ़ी या कमीशन, तो जब कस्टमर एग्री नहीं करता है तो वो भेजते हैं रिक्वेस्ट, पेमेंट के रिक्वेस्ट यूपीआई ऐप में, और जब ओटीपी शेयर किया जाता है तब वो पैसे ट्रांसफ़र हो जाते हैं। अब ऐसे में देखिए वो इस तरीके से प्रेशर क्रिएट करते हैं कि जब भी वो ओटीपी भेजा जाता है ना तो वो कहते हैं बस पाँच मिनट है, पाँच मिनट में आपको वो ओटीपी शेयर करना है, अगर आप नहीं करते तो पूरा का पूरा प्रोसेस वापस से करना पड़ेगा, पूरा का पूरा डॉक्यूमेंटेशन वापस से सबमिट करना पड़ेगा। तो एकदम से वो प्रेशर डाल देते हैं कस्टमर पे और वो फिर you know उस ट्रैप में फंस जाते हैं और ओटीपी शेयर कर देते हैं। बट यहाँ पे देखिए मिस्टर कस्टमर, आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि कोई भी पैसे देने के लिए, because जब भी वो ओटीपी भेजते हैं ना तो वो क्या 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 बोलते हैं कि आपको फ़ंड आने वाला है, जैसे आप वो ओटीपी शेयर करते हो तो आपका लोन अमाउंट आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा।
For God sake please try to understand this कोई भी ऐसा मैकेनिज़्म नहीं है जिसके लिए पैसा आने के लिए ओटीपी शेयर करने पड़े। मतलब अगर मुझे अगर पैसा आने वाला है मेरे अकाउंट में तो मुझे वो ओटीपी शेयर करके तो नहीं डेफिनेटली आने वाला है। मतलब मेरे अकाउंट से अगर मुझे पैसे ट्रांसफ़र करने किसी को तो ही मुझे ओटीपी का सहारा लेना पड़ेगा और यहीं पे हम you know फंस जाते हैं। हम उनको ओटीपी दे देते हैं ये सोचकर कि पैसा आने वाला है। नहीं साहब, पैसा तो जाने वाला है। तो इस वजह से, इस वजह से देखिए, ये सारी जानकारी रखना ज़रूरी है और तभी जाके ऐसे सारे फ्रॉडस्टर से हम बच सकते हैं। और जब जागरूक जनता you know वहाँ पर एक मेजॉरिटी लेवल पर पैदा हो जाती है तो ऐसे फ्रॉडस्टर्स वैसे ही ख़त्म हो जाएँगे, उनका वजूद ही नहीं रहेगा। तो इस वजह से जानकारी और अवेयरनेस रखना ज़रूरी है। And that is the reason ये चारों केसेस जो मैंने अभी आपको बताए, ये फ्रॉडस्टर्स अभी तक यूज़ करते आ रहे हैं और काफ़ी लोगों को वो ड्यूप कर चुके हैं for lakhs and lakhs of rupees and that is still happening. तो यहाँ पर आपको ज़रा होशियारी से काम लेना है, राइट। जो भी एश्योरेंसेस मैंने आपको बताया ना, जो भी फेक एश्योरेंसेस, जो ये सो कॉल्ड बैंक के एजेंट्स जो खुद को बताते जो कि होते नहीं हैं, वो रजिस्टर्ड एजेंट्स नहीं होते, रजिस्टर्ड डायरेक्ट सेलिंग एजेंट्स नहीं होते, या खुद बैंक से वो बात नहीं करते, तो ऐसे सारे लोगों से बचने के लिए आपको उनके फेक एश्योरेंसेस से पहले बचना है। प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड, कोई भी ऐसा बैंक नहीं है इस दुनिया में जो आपको सामने से आके कॉल करके बोलेगा भैया हम आपको हम आपको लोन दे रहे हैं, आपका सिबिल स्कोर वीक है, चलिए नो प्रॉब्लम, फिर भी हम आपको लोन देंगे। कोई भी ऐसा बैंक नहीं है। तो ये सारी जानकारी जब आप रखेंगे अपने पास और दूसरों को भी शेयर करेंगे तो हम एक ऐसी कम्युनिटी बना सकते हैं जहाँ पर ऐसे सारे फ्रॉड्स होंगे ही नहीं। उम्मीद करता हूँ आज का ये जो इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आपको शेयर किया आपको यूज़फुल लगा होगा, और अगर यूज़फुल लगा है तो शेयर औरों को भी कीजिएगा, जिससे हम और जागरूक जनता तैयार कर पाए। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका समय देने के लिए। This is Dheeraj from Dhiraj Hegde channel, signing out. Thank you so much.